नमस्कार, Prabhasakshi देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं अंकित सिंह। आज उत्तर प्रदेश सहित पांच राज्यों में हुए चुनाव के नतीजे आ गए हैं। पांचों राज्यों के नतीजों को देखें तो Punjab को छोड़कर बाकी के चार राज्यों में भाजपा की सरकार बनती हुई दिखाई दे रही है। उत्तर प्रदेश में भाजपा ने एक बार फिर से चौंकाते हुए जबरदस्त तरीके से जीत हासिल की है। Manipur में भाजपा पूर्ण बहुमत के साथ सरकार बनाती हुई दिखाई दे रही है। इसके अलावा 2017 की तुलना में goa में भाजपा का प्रदर्शन शानदार रहा है। goa में एक बार फिर से भाजपा सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी है और फिलहाल ऐसी स्थिति में है कि goa में भाजपा की सरकार बन सकती है और भाजपा ने कुल मिलाकर देखें तो सरकार बनाने का दावा भी ठोक दिया है। रही बात uttarakhand की, तो भले ही पुष्कर सिंह धामी चुनाव हार गए हैं, लेकिन भाजपा ने एक बार फिर से uttarakhand में अपनी सरकार बनाने की स्थिति में है। uttarakhand में भाजपा अब तक के रुझानों के मुताबिक 48 सीटों पर आगे है। यानी कि देखा जाए तो उत्तर प्रदेश के इतिहास में काफी लंबे समय बाद ऐसा हो रहा है कि कोई पार्टी या कोई मुख्यमंत्री दोबारा जीतकर चुनाव वापस सत्ता में आ रहा है। इसके अलावा uttarakhand का वो ट्रेंड भी टूटता हुआ दिखाई दे रहा है जिसके लिए ये कहा जा रहा था कि हर पांच साल में वहां की जनता congress और भाजपा को मौका देती है। लेकिन अब सवाल यह है कि आखिर इन राज्यों में जिनमें चार में भाजपा की सरकार बनती हुई दिखाई दे रही है, वहां पार्टी के लिए जीत के कारण क्या है? साथ ही साथ Punjab में अगर congress की स्थिति इतनी बुरी हुई है तो आखिर इसका बड़ा कारण क्या है? तो सबसे पहले बात उत्तर प्रदेश की करते हैं। उत्तर प्रदेश में अगर भाजपा 270 सीटों से ऊपर जाती हुई दिखाई दे रही है तो इसका सबसे बड़ा कारण यह है कि कहीं ना कहीं भाजपा के काम पर जनता ने मोहर लगाया है। भले ही मीडिया रिपोर्ट्स तमाम दावे करते हो, भले ही हम अखिलेश यादव की सभाओं में भारी भीड़ देखते हों, लेकिन कहीं ना कहीं नतीजों ने यह बता दिया है कि उत्तर प्रदेश की जनता ने योगी आदित्यनाथ की सरकार को एक बार फिर से मौका देने का मन बनाया है और वही दिखाई दे रहा है। योगी आदित्यनाथ के सरकार के सत्ता में वापस आने के कुछ कारणों पर अगर जाएं तो सबसे बड़ा कारण उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था। उत्तर प्रदेश में आप किसी से भी पूछें, सब यही कहते थे कि हाँ, योगी आदित्यनाथ के सरकार में आने के बाद से उत्तर प्रदेश में कानून व्यवस्था अच्छी हुई है। दूसरा सबसे बड़ा कारण सरकारी योजनाओं का सीधा लाभ और साथ ही साथ राशन, मुफ्त राशन एक ऐसी योजना थी जिसकी वजह से महिलाओं का वोट भाजपा के पक्ष में जबरदस्त तरीके से पड़ा है। इसके अलावा अगर देखा जाए तो उत्तर प्रदेश में सरकारी योजनाओं का, खास करके उज्ज्वला उज्ज्वला योजना के तहत गैस कनेक्शन, इसके अलावा प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत गरीबों के घर बने हैं, ऐसी तमाम योजना उत्तर प्रदेश में चलाई गई और जिसका सीधे गरीबों को लाभ मिला है, जिसकी वजह से भाजपा सत्ता में आती हुई दिखाई दे रही है। साथ ही साथ अगर देखा जाए तो हिंदुत्व का मुद्दा, भाजपा ने पहले चरण से लेकर आखिरी चरण तक हिंदुत्व का मुद्दा ज्वलंत रखा। इसमें कभी हिजाब का मुद्दा भी आया, इसके अलावा कभी आतंकवाद का मुद्दा भी आया, लेकिन भाजपा ने हिंदुत्व के एजेंडे को जिंदा रखा और यही कारण था कि उत्तर प्रदेश में एक बार फिर से लोगों ने भाजपा को जीत दी है। और कारणों की बात करें तो भाजपा परिवारवाद को लेकर अखिलेश यादव पर जबरदस्त तरीके से हमलावर रही। भाजपा लगातार ये दावा करती रही कि इन घोर परिवारवादियों ने उत्तर प्रदेश को विकास में काफी पीछे छोड़ दिया है। यही कारण है कि उत्तर प्रदेश की जनता ने एक बार फिर से कहीं ना कहीं भाजपा को सत्ता में आने का मौका दिया है। बात uttarakhand की करते हैं तो uttarakhand में भाजपा ने जो मुख्यमंत्री बदले, उससे जो पार्टी के प्रति और सरकार के प्रति लोगों में एंटी इनकम्बेंसी का माहौल था उसको कम किया जा सका और प्रधानमंत्री narendra modi की लोकप्रियता की वजह से uttarakhand में भाजपा की सरकार बनती हुई दिखाई दे रही है। माना जा रहा है कि भले ही पुष्कर सिंह धामी खटीमा से चुनाव हार चुके हैं, लेकिन कहीं ना कहीं अब उत्तर प्रदेश से कटकर बने uttarakhand में नया मुख्यमंत्री मिल सकता है। uttarakhand में भाजपा की ओर से किसी नए चेहरे पर दावा लगाया जा सकता है। इसमें नाम आ रहा है केंद्रीय रक्षा राज्य मंत्री अजय भट्ट का। खैर देखना होगा। इसके अलावा हम अगर goa की बात करें तो goa में विपक्ष का बिखराव और भाजपा का एक एजेंडा के तहत चुनाव लड़ना भी कहीं ना कहीं पार्टी के पक्ष में रहा। विपक्ष ने वहां पर तमाम कोशिशें की, शिवसेना और एनसीपी ने गठबंधन कर चुनाव लड़ा। इसके अलावा तृणमूल congress वहां पर आई, aam aadmi party भी चुनावी मैदान में थी, साथ ही साथ congress भी चुनाव मैदान में थी, लेकिन भाजपा ने तमाम दांव पेच के साथ चुनाव लड़ा और यही कारण है कि भाजपा वहां पर सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी है और चुनाव जीतती हुई दिखाई दे रही है। बात Manipur की करें तो Manipur अपने आप में congress के लिए बड़ा झटका है। congress को ऐसा लगता था कि Manipur में इस बार उसकी सरकार बन सकती है, लेकिन ऐसा होता दिखाई नहीं दे रहा है। Manipur में भाजपा के अलावा वहां कोई पार्टी विकल्प के रूप में मौजूद नहीं थी। भाजपा ने अगर कुल मिलाकर कहें तो Manipur को मेन स्ट्रीम से जोड़ने में बड़ी भूमिका निभाई है। केंद्र की सरकार पूर्वोत्तर पर ज़्यादा ध्यान दे रही है। हिमंता बिस्वा शर्मा के आने के बाद से पूर्वोत्तर में भाजपा को एक बड़ा चेहरा मिला है, जिसकी लोकप्रियता पूर्वोत्तर में खूब है और यही कारण रहा कि Manipur में भी भाजपा ने शानदार जीत हासिल की है। Manipur जैसे छोटे राज्य में भाजपा का मैनेजमेंट शानदार रहा। भूपेंद्र यादव, संबित पात्रा जैसे नेताओं को वहां पर प्रभार बनाया गया था और जो हम सबको देखने को मिला। अब बात Punjab की करते हैं तो Punjab में aam aadmi party ने जबरदस्त जीत हासिल की है। कुल बानवे सीटें aam aadmi party के खाते में जाती हुई दिखाई दे रही है और congress 18 सीटों पर सिमटती हुई दिखाई दे रही है। भाजपा का Punjab में कुछ खास जनाधार नहीं था। इसके अलावा अकाली दल भी कुछ खास करते हुए दिखाई नहीं दे रही है और अकाली दल को भी इस चुनाव में काफी नुकसान हुआ है। सवाल यह है कि आखिर aam aadmi party को Punjab में जीत कैसे मिली, तो इसका सबसे बड़ा कारण दिल्ली मॉडल। अरविंद केजरीवाल और उनकी पार्टी की ओर से लगातार Punjab में दिल्ली मॉडल का जिक्र किया जाता था। अच्छी स्कूल, अच्छे शिक्षा व्यवस्था, इसके अलावा स्वास्थ्य व्यवस्था को लेकर लगातार दावे किए जा रहे थे। अरविंद केजरीवाल की ओर से मुफ्त बिजली, मुफ्त पानी की भी बातें कही जा रही थी। इसके अलावा कहीं ना कहीं आखिरी क्षणों में जो अरविंद केजरीवाल को आतंकवाद से जोड़ने वाली बयान आए थे, कहीं ना कहीं वह नकारात्मक तौर पर अरविंद केजरीवाल को एक तरीके से फायदे में पहुंचा दिया और वही देखने को भी मिल रहा है। तो कुल मिलाकर हमने आपको ये बताया कि आखिर इन पांच राज्यों में जो दल चुनाव जीतते नजर आ रहे हैं उसका कारण क्या है। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को।